हे एवरीवन, स्वागत है आज के क्लास में। आज के क्लास में पढ़ने वाले हैं सौ शब्द अंग्रेजी के, जो आपको अंग्रेजी के वाक्य बनाने में हेल्प करने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। बेसिकली वाक्यों को फ्रेम करने में काफी ज्यादा इनका काम होता है। अब शब्दों के बारे में क्या ही करूं, कितनी ही तारीफ करूं शब्दों की, क्योंकि शब्द हैं तो ही वाक्य बन पाते हैं और वाक्य बन पाते हैं तो ही बातें हो पाती हैं। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। और क्लास को शुरू करने से पहले एक जरूरी अनाउंसमेंट। जी हाँ, आप सभी के लिए एक काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है मेरे पास, जो कि ये है कि आपका स्वागत है आज Be Banker, जो कि अब है Sanreeti English Academy. जी हाँ, तो आपको अब क्या करना है, अगर आप इस क्लास में पहली बार आ रहे हैं या जो लोग ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग भी, तो जिनके लिए जो लोग जिन्होंने सब्सक्राइब ऑलरेडी कर रखा है उनको मैं बता दूं, मैं हूं प्रीति मैम और मैं अब आपके लिए हूं Sanreeti English Academy में, जो कि Be Banker ही है। मतलब आप समझ रहे हो what I mean, है ना। मतलब Be Banker का नाम जो है वो अब है Sanreeti English Academy. जो लोग नए हैं उनके ऊपर से, अगर सर के ऊपर से ये बात जा रही है तो मैं बता दूं कि अभी आप जो क्लास जहां पर अटेंड कर रहे हो, जो चैनल आप देख रहे हो, उसका नाम जो है कल तक, जस्ट कल तक, इनफैक्ट आज सुबह तक जो है वो था Be Banker. प्लानिंग बहुत पहले से थी, लेकिन ऑफिशियली आपको मैं अभी बता रही हूं कि अब इस चैनल का नाम है Sanreeti English Academy. Uh, मैं वही हूं आपकी प्रीति मैम, आपकी पढ़ाई वही है, बिल्कुल एकदम टॉप नॉच तगड़ी वाली पढ़ाई और नॉलेज प्रोवाइड करने का सिलसिला जो है यूं ही जारी रहेगा। सब कुछ वही है और रिश्ता वही, आप कह लीजिए नाम नया जो कह लीजिए, अगर आपको मतलब रिलेट कर पा रहे हैं आप तो। तो बस इतनी सी अनाउंसमेंट थी कि अब Be Banker जो है वो उसका नाम है Sanreeti English Academy. भरोसा वही रहेगा, नॉलेज वही रहेगा, मैं वही रहूंगी और आप भी वही रहेंगे और नए लोग जुड़ते चले जाएंगे और बहुत बड़ी सी फैमिली हम लोग बनाने वाले हैं। तो इसके लिए क्या करना होगा, करना होगा सब्सक्राइब। जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब। और इसके तहत कुछ भी नहीं बदलने वाला है। जिन्होंने पेड कोर्सेज ले रखी हैं या जो फ्री कोर्सेज कर रहे हैं, हमारी ऐप पर कर रहे हैं, कुछ भी नहीं बदलेगा, डोंट वरी एट ऑल। बस ये नाम का चेंज है, that is Sanreeti English Academy. कैसा लगा आपको ये नाम मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरा फेवरेट है, बहुत टाइम लगा मतलब इसको करने में, उसके बाद फिर मुझे लगा कि नहीं ये तो कर देना चाहिए। तो मुझे कमेंट करके आप जरूर बताइए कि आपको ये नाम कैसा लगा। मेरे दिल के काफी करीब है ये नाम, बताऊंगी कभी क्यों जब मैं लाइव क्लास लेकर के आऊंगी। जी हाँ, ये भी है, पर ये ना अभी सीक्रेट है, अभी किसी को अभी बस आपको बता दिया, ठीक है। इसके बाद और डिटेल्स जो है वो आगे की क्लासेस में बताऊंगी कभी।
जब सारी चीजें रेडी हो जाएंगी तब। फ़िलहाल आप मुझे बताइए कमेंट करके कि ये नाम आपको कैसा लगा। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। अच्छा हाँ, ऐप को डाउनलोड और इंस्टॉल कर लीजिएगा गूगल प्ले स्टोर पर। वहां पर फिलहाल तो Be Banker English app ही डाउनलोड आपको करनी पड़ेगी जब तक यहां पर नाम नहीं बदल जाता। ठीक है, क्लास को बढ़ाते हैं आगे। जल्दी यानी कि सून, काफी जल्दी है ना, काफी जल्दी। आज जल्दी जल्दी लेकर के काफी सारी बातें हो रही है ना कि जल्दी ही नाम जो है ऐप पे बदल जाएगा, जल्दी ही लाइव क्लासेस आएंगी वगैरह वगैरह। जल्दी को लेकर के काफी बातें हो रही हैं। तो जल्दी की अंग्रेजी होती है सून। क्या अंग्रेजी होती है? सून। देखा यानी कि सॉ। क्या आपने देखा जो नाम बदला, मतलब I am obsessed with the name today I guess. तो सारे वर्ड्स भी वैसे ही आ रहे हैं। देखा, क्या आपने देखा? <laughs> मतलब देखा की अंग्रेजी होती है सॉ। दौड़ा यानी कि रैन, दौड़ा, ये प्रोसेस कंप्लीट हो गया है ना, दौड़ा यानी कि रैन। बाहर यानी कि आउट, बाहर यानी कि आउट। पर इस्तेमाल होता है शब्द ऑन का, ओ एन ऑन, पर यानी कि ऑन। अभी यानी कि नाउ, अभी यानी कि नाउ। खुद, हर सेल्फ, याद रखिएगा हर सेल्फ का इस्तेमाल होगा अगर किसी फीमेल के बारे में बात हो रही है, किसी महिला के बारे में बात हो रही है, किसी लड़की के बारे में बात हो रही है, किसी औरत के बारे में बात हो रही है, मतलब you know what I mean. किसी फीमेल के बारे में जब बात करेंगे तो हर सेल्फ का यूज करेंगे वह खुद के लिए, और हिमसेल्फ का यूज करेंगे जब किसी पुरुष यानी कि मेल की बात हो रही होगी। हम खुद कुछ ज्यादा ही खुश हूं मैं आज, इसी वजह से कुछ भी मुंह से निकल रहा है। हम खुद यानी कि our self, हम खुद यानी कि our self. वहां यानी कि देर, ये जगह से संबंधित जब बात आप, आपने करनी हो कि वहां है सामान, वहां है बैग, इस तरीके की बात करनी हो तो there word का यूज करते हैं। रखना यानी कि कीप, रखना इसकी अंग्रेजी होती है कीप। अच्छा यानी कि well, W E double L well, और अच्छा की अंग्रेजी तो वेल होती ही है, साथ ही कुआं जो होता है उसकी अंग्रेजी भी वेल होती है। लेना यानी कि टेक, किसी से कोई चीज लेना है ना, तो टेक। परंतु बट, आपको लगाना हो लेकिन, परंतु, किंतु, बट वर्ड का यूज करते हैं। लगभग यानी कि about. Then, T H E N then, फिर ये कब यूज होता है कि एक इसका एक सपोर्ट, एक इसका एक सपोर्टिंग आर्गुमेंट होगा पहले, मतलब किसी ने कुछ बताया आपको, उसके आगे की जानने की इच्छा है तो आप कहते हैं अच्छा फिर क्या हुआ, then, then what happened, इस तरीके से then का यूज होता है। और इसी का जुड़वा एक है जिसको then पढ़ते हैं, इस क्लास में आगे अगर हुआ तो बताऊंगी, नहीं तो फिर भी बता दूंगी, ठीक है। बहुत यानी कि मैनी, यहाँ यानी कि हियर, जगह की बात हो रही है, हियर। देखो जब आप अपने नजदीक की जगह की बात करोगे तो हियर का इस्तेमाल करोगे, दूर की जगह का बात करोगे तो देयर का इस्तेमाल करोगे। क्लियर? इतनी बारीकी से मैं ही पढ़ाती हूँ, बस बस मैं, है ना। नहीं यानी कि नो, पास यानी कि नियर, दूर यानी कि फार, है ना, दूर यानी कि फार, खींचना पुल, धकेलना पुश। इन दोनों वर्ड्स को एक साथ समझो, पुल और पुश, इन दोनों को एक साथ समझो। क्यों? क्योंकि इस्तेमाल ये एक साथ होते हैं। कहाँ होते हैं? मोस्टली आप जब किसी शॉप पे विजिट करते हो, किसी मॉल में विजिट करते हो, कहीं पर भी विजिट करते हो जहां पर दरवाजा लगा हुआ है कांच का और उसके ऊपर एक स्टिकर चिपका रहता है जिसके ऊपर पुल एक तरफ लिखा रहता है, एक तरफ पुश लिखा रहता है। तो पुश जहां पर लिखा हुआ रहेगा वहां पर देखो, सिंपली ऐसे समझ लो इसको, जिसको बोलने में ज्यादा मेहनत करनी पड़ रही है उसको जो है धकेलना पड़ेगा, ठीक है। पुश ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है तो धकेलो, पुल आसानी से हो जा रहा है मतलब खींच लो, ठीक है। आगे बात समझ, इसको ऐसे समझो, कभी नहीं भूलोगे। मतलब इतना ऐसा एग्जाम्पल देके समझाया कि कभी भूलोगे नहीं। कभी भी पुल और पुश तुमको दिख जाए आगे से तो मेरी याद आएगी कि हाँ प्रीति मैम ने बोला था पुश, जिसको बोलने में ज्यादा तकलीफ हो उसमें तकलीफ करनी पड़ती है, बॉडी को धकेलना पड़ता है, ठीक है। आगे बात समझ, दबाएं या दबाना प्रेस, खुला हुआ यानी कि ओपन, खुला हुआ यानी कि ओपन, थोड़ा लिटिल, थोड़ा यानी कि लिटिल, जैसे कि लिटिल वाटर, याद रखेंगे ये अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज होता है, पानी से याद रखना, ठीक है। कुछ यानी कि फ्यू, सब या सभी यानी कि ऑल, भी यानी कि ऑल्सो, मतलब जब इंक्लूड करने की बात हो तब, मेरा यानी कि माय, वे यानी कि दे। के लिए इस्तेमाल होता है फॉर, जैसे इसके लिए, उसके लिए, मेरे लिए, तो फॉर मी, उसके लिए फॉर हिम, इस तरीके से। और एंड का यूज होता है, और ना नॉर, तो नॉर का इस्तेमाल नीदर के साथ होता है, नीदर नॉर करके इस्तेमाल होता है, ना ही ये ना ही वो, इस तरीके वाली सिचुएशन में इस्तेमाल होता है। लेकिन बट या और, ओ आर और का इस्तेमाल होता है जब आपके पास दो चॉइसेस हो और दोनों में से कोई एक आपको चुनना हो, तो दिस और दैट, इस तरीके से। अभी तक यानी कि येट, जब तक यानी कि टिल, बाद में आफ्टर, जैसा एज, हालांकि ऑल्दो, जैसे कि एज if, जहां तक कि एज फार एज, ठीक है। काफी यूज होता है ये सब, जब कॉन्वर्सेशन के श्रेणी में घुसोगे ना बहुत यूज होता है। भले ही इवन if, कब व्हेन ये समय पूछने के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे कब जाओगे, मैं दस बजे जाऊँगा, इस तरीके वाले कॉन्वर्सेशन में। कहाँ, यानी कि वेयर ये जगह पूछने के लिए यूज़ होता है, जैसे कहाँ है आपका घर तो मैं बोलूँगी कि हिमाचल प्रदेश। तो ये जगह के बारे में बात करने के लिए इस्तेमाल होता है। जहाँ कहीं भी वेयर एवर तब से सिंस हालाँकि दो या ऑल दो, दोनों यूज़ होता है, ठीक है? जहाँ तक वेयर एज पहले बिफोर तब से सिंस जैसे कहते हैं मैं तब से यहाँ पे खड़ा हूँ, मैं तब से यहाँ पे वेट कर रहा हूँ, है ना? तो सिंस वर्ड का यूज़ करते हैं। जब तक, यानी कि अनटिल रुकते हैं ना जब तक वो नहीं आ जाता अनटिल वर्ड का यूज़ होगा। क्यों? अब दूसरे दोस्त ने कहा, क्यों रुकना है? वाई जबकि, यानी कि वाइल वो तो चला जाता है जबकि हम लोग खड़े रहते हैं। वाइल वर्ड का यूज़ होता है। समझ रहे रियल लाइफ एग्ज़ाम्पल में सेट करके बता रही हूँ। सिचुएशन ऐसी हो गई, है ना? इसी वजह से रियल लाइफ में सेट हो गया। मी यानी कि मुझे, क्या वॉट है ना? कारण मतलब इंफॉर्मेशन पूछते हैं, आपका नाम क्या है? क्या, है ना? यहाँ हियर यह दिस क्यों? वाई जबकि वाइल केवल ओनली if जब तक अनलेस ताकि सो that यदि इन केस ऐसा वह that as क्रम में इन ऑर्डर या इन ऑर्डर टू ठीक है? फिर भी इवन दो कौन हु हु का इस्तेमाल जो है लिविंग थिंग्स के लिए होता है, ठीक है? ह्यूमंस के लिए या जानवरों के लिए, जानवरों के लिए नहीं होगा सॉरी ह्यूमन बींग्स के लिए होगा, ठीक है? कोई भी हो हु एवर किसको हुम हुम एवर जिसे का इस्तेमाल होगा, है ना? जिसे भी जानते हो, बोल दो ये इस तरीके से होम एवर किसका हुज ये मालिकाना हक पूछने के लिए इस्तेमाल होता है, किसका है, किसका कलम है हुज है ना? से ये then then का ये जुड़वा भाई है, ऐसा लगता है बट ये है नहीं, ये then है, इसका मतलब भी अलग है, इस्तेमाल तो बिल्कुल ही अलग है, ठीक है? Then जो है वो कंपैरिजन के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे वो रोहन सोहन से लंबा है तो Rohan is taller than Sohan, यहाँ पर then use नहीं होगा, ठीक है? Then use होता है आगे का कुछ कंटिन्यूटी जानने के लिए, then use होता है कंपैरिजन करने के लिए, सो इसको याद रखेंगे। चाहे यानी कि वेदर, जितना हो सके एज मच एज, वह वह या उस, दैट का इस्तेमाल होता है, जो कुछ what ever, कौन सा विच, ये चॉइसेस पूछने के लिए यूज होता है और आप कौन सा, जैसे कौन सा चाहिए आपको, कौन सा है, इस तरीके नॉन लिविंग थिंग्स के लिए बेसिकली जब आपको चॉइसेस पूछने हो तो विच का यूज करते हैं। जो भी, which ever, जब तक, बाय द टाइम, अब वह, now that, एक बार, वंस, जब तक, टिल, जब भी, when ever, जैसे ही, एज सून एज, जब तक कि, एज लॉन्ग एज, जैसे कि, एज दो, क्योंकि, because, पहले, बिफोर, भले ही, इवन if. तो भले ही नाम जो है वो बदल गया हो, क्या हो गया हो, हो गया है Sanreeti English Academy, लेकिन चीजें बिल्कुल सेम रहेंगी, पढ़ाई आपकी सेम चलेगी, ये आवाज आपकी सेम में, मतलब आपकी नहीं मेरी आवाज, ये आवाज मेरी से, मैंने बोला ना कि आज कुछ ज्यादा ही खुश हूँ, कुछ भी निकल रहा है मुंह से, आपकी आवाज क्यों, मेरी आवाज ना, आप तो कमेंट करके मुझे बताओगे, मैं ही बोलती हूँ ना, तो मेरी आवाज जो है आप तक ऐसे ही पहुंचती रहेगी, मैं ऐसे ही आपको अंग्रेजी सिखाती रहूंगी, ऐसे ही आपको पढ़ाती रहूंगी, आपको ऐसे ही अपना प्यार जो है बनाए रखना है मेरे लिए, हमारे इस चैनल के लिए, जहां पर हम रोज शाम को आते हैं और नॉलेज मैं आपको प्रोवाइड करती हूँ और आप बहुत ही खुशी खुशी मुझे कमेंट करके बताते हो कि आपको क्लास कैसी लगी। तो सेम ट्रेडिशन हम लोग आज भी फॉलो करेंगे। आज आप मुझे कमेंट में तीन चीजें बताना, ठीक है। एक कि आपको ये नाम कैसा लगा, दो आप कितने खुश हो ये नाम चेंज हुआ है तो इस बात से कितने खुश हो, तीसरा क्लास कैसी लगी। क्लास बढ़िया लगी है, क्लास को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लेंगे। कौन से चैनल को? Sanreeti English Academy का। अच्छा एक और कमेंट करने बताऊं, ये वाला कमेंट करना कि बताओ पहचान कौन, मतलब नाम कौन सा चेंज हुआ है, ठीक है, मतलब Be Banker is now Sanreeti English Academy, ये कमेंट करके मुझे बताना, बहुत अच्छा लगेगा मुझे, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा अगर आप कोई कोर्स करना चाहते हैं जैसे कि स्पोकन इंग्लिश का, इंग्लिश रीडिंग का, इंग्लिश ग्रामर का, या हमारी ई बुक्स लेना चाहते हैं तो हमारी ऐप को डाउनलोड और इंस्टॉल कर लें गूगल प्ले स्टोर से। यहाँ पर बहुत सिंपल सा स्टेप है, नाम, नंबर, ईमेल आईडी वगैरह डाल करके रजिस्टर करके, बहुत आसान जो है ऐप है, आप वहां पर जाकर रजिस्टर कर सकते हैं। डेमो क्लासेस है, फ्री कोर्सेज है, फ्री के नोट्स है, पीडीएफ्स है, ये सब कुछ वहां पर अवेलेबल है। ये जरूरी नहीं है कि आपको पेड को क्लास ही लेना पड़ेगा, पेड कोर्स ही लेना पड़ेगा। देखो ऐप में करने का बेनिफिट क्या होता है ना कि आपका ध्यान जो इधर उधर भटकता नहीं है। आप आसानी से मान लो क्लास वन करने आए हो तो क्लास वन ही करोगे, क्योंकि वहां पे ऐड नहीं चलता, वहां पर जो है आप इधर उधर भटकते नहीं हो कि अरे ये वाला वीडियो बड़ा अच्छा लग रहा है, देखें ये कौन सा है, ये वाली चीज वहां पर नहीं होती, तो आप ना कॉन्सेंट्रेशन के साथ पढ़ सकते हो। तो ऐप में जो है इसीलिए फ्री क्लास देने का जो पर्पस है वो सिंपली यही है, ठीक है, ताकि आप ऐप में कॉन्सेंट्रेशन के साथ पढ़ो, राइट। तो ऐप को डाउनलोड इंस्टॉल जरूर कर लेना। इसके अलावा कोई दिक्कत हो तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। सब चीज सेम है, सब कुछ सेम है, बस नाम अलग है, है ना। मैं भी वही हूँ, नंबर भी वही है, ठीक है। तो व्हाट्सएप मैसेज करके आप पता कर सकते हैं।
कोई दिक्कत अगर आपको हो तो इसके अलावा हमारी ई बुक्स इस वेबसाइट पर अवेलेबल हैं तो यहाँ पर जाकर के आप हमारी ई बुक्स भी ले सकते हैं। अगेन ई बुक को आपको डाउनलोड करके अपने मोबाइल पर रखना होगा, ये ज़रूरी है। और व्हाट्सएप का ग्रुप ज्वाइन कर लें, टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लें, और टेलीग्राम पर भी अब जो है Be Banker नहीं, ये है Sanreeti English Academy. अब आपको पहचानने में ना दिक्कत नहीं होगी, नहीं तो पहले क्या था, प्रीति मैम के नोट्स, Be Banker के पीडीएफ के नोट्स, ये वो फलाने ढिमकाने जो लोगों ने कर रखे थे, वो वाली चीजों से बहुत किसी को तकलीफ होती थी WhatsApp message, comment section, even Telegram पर कि मैम हमें नहीं मिल रहा है ग्रुप, हमें नहीं मिल रहा है चैनल टेलीग्राम का, कैसे करें हम ज्वाइन, क्योंकि इतने सारे महान लोग हैं जिन्होंने ये ऑलरेडी कर रखा है कि हाँ भाई नाम से जो है चला लो जितना दिन चला सकते हैं। खैर हमें उनको उनके नेगेटिव नहीं होना है, हमें नेगेटिविटी की तरफ नहीं जाना है, ऑलवेज बी पॉजिटिव। तो Sanreeti English Academy टेलीग्राम पर चैनल का नाम है, टेलीग्राम का और चैनल का लिंक और व्हाट्सएप के चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, तो सीधे सीधे वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा, बहुत ही आसान है। तो आप जरूर टेलीग्राम के चैनल को ज्वाइन कर लें, व्हाट्सएप के ग्रुप को ज्वाइन कर लें, क्योंकि रोज की क्लासेस जो है या फिर कोई नई नोटिफिकेशन जो होती है, जैसे कि आज वाली थी कि नाम चेंज हो गया, अब पूरी क्लास में मैंने कितने बार ये चीज बोल दी है कि नाम चेंज हो गया, ये बताना जरा काउंट करके कमेंट सेक्शन में कि मैंने कितनी बार ये चीज रिपीट करी है कि नाम चेंज हो गया है, कि Be Banker is now Sanreeti English Academy. ठीक है, तो ये भी मुझे कमेंट करके बताना है ना। तो <laughs> मतलब कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से आप सीधे सीधे टेलीग्राम के चैनल पे जा सकते हो और वहां पर जो है वो चैनल को ज्वाइन कर सकते हो फटाफट से, ताकि कोई भी जरूरी क्लास की अनाउंसमेंट हो, कोई ऑफर वगैरह हो कोर्स पर वगैरह वगैरह, सारी इंफॉर्मेशन आपको वहां पर मिल जाएगी। और मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में, यानी कि मैं आपसे मिलूंगी कल, कहां पर, सेम उसी जगह पर, Sanreeti English Academy में। तो thank you so much for watching you all, thank you so much मुझे इतना सपोर्ट करने के लिए। इतने इतने दूर तक का सफर हमने तय किया है, इसके लिए तो मैं, मुझे कभी कभी रोना ऐसा आ जाता है, but still I try and control myself. Okay, तो thank you so much. Empowering life through knowledge, ये मैंने मतलब मेरा था कि हाँ नहीं, लाइफ को जो है नॉलेज से आप एम्पायर कर, एम्पावर कर सकते हैं लोगों को। Um, तो ये मैं आगे भी करती रहूंगी, जस्ट नाम चेंज हुआ है, that is Sanreeti English Academy. तो thank you so much for watching. आज का ना आउटरो हम लोग थोड़ा सा चेंज करते हैं। Thank you so much for watching Sanreeti English Academy, stay tuned to Sanreeti English Academy. ठीक है, thank you so much, bye.